फ्रेंड्स, अगर आपने भी एक Facebook Page बनाया हुआ है और उस Facebook Page से अगर अर्निंग करना चाहते हो और अभी तक आप लोगों को ये नहीं पता कि उसके Monetization criteria क्या होता है और क्या नहीं। यार एक्चुअली क्या है, मेरे पास कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर आप हमें ये बताइए कि गेमिंग से जो रिलेटेड हम अगर वीडियोस अपलोड करते हैं तो उनका Monetization criteria क्या होता है, किस तरीके से हम उससे अर्निंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स बहुत knowledgeable और अच्छा वीडियो होने वाला है, तो इस वीडियो में आपको बताता हूँ। चाहे आप देखो दोस्तों, आप मूवी की क्लिप अपलोड करते हो, चाहे आप रील्स अपलोड करते हो या आप गेमिंग से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं आपको सिंपल स्टेप्स में बताने वाला हूँ जो Facebook Page से अर्निंग का जो क्राइटेरिया होता है, चाहे किसी भी CATEGORY ऊपर काम करते हो तो उसके बारे में दोस्तों चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे, बिना टाइम वेस्ट किए मैं आप लोगों को बताता हूँ। कोशिश करूंगा जल्दी जल्दी बताने की। देखो जैसे फेसबुक पेज है, इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ये मैंने ऐसे ही कोई फेसबुक पेज बनाया हुआ है। जैसे इसकी प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करते हैं और नीचे आप देख सकते हो इसके अंदर ये वीडियोज पे क्लिक करते हैं। इसके ऊपर फ्रेंड्स मैंने कुछ ही वीडियो अपलोड किए हैं, देखते जाइए, मैं बताऊंगा आप लोगों को ये चीजें मैं क्यों दिखा रहा हूँ क्यों नहीं। इसके ऊपर 10 20 30 वीडियो इस तरीके से अपलोड किए हुए हैं। फ्रेंड्स मैं इन पेजों पे बिल्कुल एक्टिव नहीं हूँ, मैं किसी दूसरे पेज पे काम करता हूँ। ये देखो जस्ट इस थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं और अब आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, ये ये मैं ये बता रहा हूँ, आपने जितने भी पेज बनाए हुए बड़ी इजीली यहाँ से जिस पेज पे आप जाना चाहो स्विच कर सकते हो। मोस्टली आज की तारीख में सब 2 या 3 पेज तो दोस्तों बना के ही रखते हैं, अगर Facebook Page पे सही से ही ग्रो करना है तो। और अब देखो ये प्रोफेशनल डैशबोर्ड, आप बिल्कुल कंफ्यूज मत हुआ करो इस तरीके से कि हम मूवी की क्लिप अपलोड करेंगे तो क्या Monetization criteria होगा, गेमिंग से रिलेटेड करेंगे तो क्या होगा। जैसे इस पर क्लिक किया मोनेटाइजेशन पे ऑप्शन पे, ये देखो इसके अंदर आपको 5-6 क्राइटेरिया इसके दिख रहे होंगे। ये देखो stars, add on reels, bonuses, ये तीनों जो ऊपर के मैं बता रहा हूँ ये दोस्तों रील्स के लिए होता है। अगर आप रील्स अपलोड करोगे और उनसे अगर अर्निंग करना चाहते हो तो इन टूल्स के थ्रू आप कर सकते हो, stars, add on reels, bonuses. इनमें भी जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है अर्निंग का सोर्स वो होता है Monetization Tool add on reels. यही दोस्तों अगर आप एक्टिवेट कर लेते हो अपने Facebook Page के तो अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। इसका देखो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता रहा है, इसका कहीं कुछ ऐसा नहीं है कितने फॉलोअर्स होना चाहिए कितने नहीं, ये जस्ट एक इन्विटेशन प्रोग्राम है। फेसबुक आपको खुद से ही इन्वाइट कर देगा अगर आपकी रील्स अच्छा खासा परफॉर्म करती है, अच्छा खासा वायरल होती है तो। और अब देखो दोस्तों इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, जो सबसे ज्यादा अर्निंग का वो होता है Monetization Tool, वो होता है फ्रेंड्स इन स्ट्रीम एड्स। मैं इसके बारे में थोड़ा बताता हूँ, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज होती है अगर सही में आपको Facebook Page से अर्निंग करनी है। ये दोस्तों लॉन्ग वीडियोस के लिए होता है, ये चीज पहले बता के चल रहा हूँ। ये देखो इसके अंदर ये Monetization criteria, इसका 5000 फॉलोअर्स और 60,000 मिनट व्यूज, और नीचे आपको दिख रहा होगा ये 5 एक्टिव वीडियो, ये तो ज्यादा कुछ नहीं है। और दोस्तों ये 5000 फॉलोअर 60,000 मिनट व्यूज ये और बता के चल रहा हूँ पिछले रिसेंट 2 महीने में होने चाहिए आपके, जो भी 2 महीने, अगर वो कंप्लीट नहीं होता है तो आने वाले आप 2 महीने में पूरा कर सकते हो, इसमें कंफ्यूज मत होना। और इसके अंदर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, देखो ग्रीन टिक, अगर ये ग्रीन टिक नहीं है तो दोस्तों आपको प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। मेरे इस पे ग्रीन टिक दिखाई दे रहा है कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसीज, हालांकि इसके बारे में एक डिटेल वीडियो पहले अपलोड कर चुका हूं, लेकिन मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए चीज बता देता हूं। ये देखो, इस ग्रीन टिक के बारे में बात कर रहा हूं, प्रोहिबिटेड फॉर्मेट्स। ये फेसबुक खुद बता रहा है कि आप इस तरीके कंटेंट अपलोड करोगे तो वो बिल्कुल भी मोनेटाइज नहीं होंगे। ये देखो, सबसे पहला इसमें स्टैटिक वीडियोज। स्टैटिक वीडियोज का क्या है, मान लो आपने एक वीडियो लगा दिया, एक इमेज लगा दी, उसके ऊपर बार बार बैकग्राउंड म्यूजिक चल रहा है, वही इमेज, एक इमेज, वो भी दोस्तों मोनेटाइज नहीं होगा। स्टैटिक इमेज पोल्स इस तरीके से यही बोल रहा है। आपने देखे होंगे बहुत सारे, एक इमेज लगा दी उसके बारे में पूछते हैं, इसमें से दो इमेज लगा दी, इसमें कौन अच्छा है, किसका क्या है। आपने भी बहुत सारे इस तरीके से वीडियो देखे होंगे, वो इसके अंदर ही आता है, वो भी मोनेटाइज नहीं होंगे। स्लाइड शो ऑफ इमेजेस, वो ये बार बार जैसे एक इमेज लगा दी और घुमा फिरा के आप उसको दो मिनट तीन मिनट तक वही इमेज चली जा रही है, उसके अंदर बैकग्राउंड म्यूजिक, वो भी फ्रेंड्स बिल्कुल भी मोनेटाइज नहीं होगा। मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ आप लोगों को। देखिए लूपिंग वीडियोस, लूपिंग वीडियोस के अंदर बता रहा हूँ, मान लो पांच सेकंड दस सेकंड कोई क्लिप है और बार बार आप वही रिपीट कर रहे हो, उसका दो मिनट का पांच मिनट का वीडियो अपलोड कर दिया, फ्रेंड्स वो भी बिल्कुल मोनेटाइज नहीं होंगे। इसके अंदर आप जाके देखना, बहुत सारे इसके अंदर इसने रूल्स बता रखे हैं फेसबुक ने जो मोनेटाइज नहीं होंगे अगर इस तरीके कंटेंट आप अपलोड करोगे तो। मैं इसके बारे में दोस्तों डिटेल वीडियो अपलोड कर चुका हूं। अब मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं। ये देखो, सबसे पहले जो चीज होती है, ये तो पांच हजार फॉलोअर सिक्सटी थाउजेंड मिनट व्यूज होगी। ये हर CATEGORY के लिए होता है, चाहे आप गेमिंग से रिलेटेड अपलोड करो, चाहे मूवी की क्लिप करो, चाहे कुछ भी। हाँ, ये लॉन्ग वीडियोज के लिए होता है, ये बता के चल रहा हूँ। अब फ्रेंड्स थोड़ा सा बैक चलते हैं, ये ग्रीन टिक वाले के बारे में बात करते हैं, वो कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसीज। ये अगर आपके वहां पे इस तरीके से नहीं दिखाई दे रही तो आप इसको यहां से जाके चेक करना, ये पेज रिकमेंडेशन। अगर फ्रेंड्स यहाँ पे इस तरीके से पेज रिकमेंडेशन पे अगर नोट रिकमेंडेबल दिखाई दे रहा है या कुछ भी प्रॉब्लम है इस पेज स्टेटस के अंदर, तो फ्रेंड्स वो ग्रीन टिक वाला आपको ऑप्शन शो नहीं होगा, वहां पे ग्रीन टिक नहीं दिखाई देगा। तो ये देखो, page has no issues, page is recommendable और एलिजिबल टू मोनेटाइज। यहां से आप जाके देख लेना, मैं आपकी इंफॉर्मेशन के लिए चीज बता के चल रहा हूं। अब थोड़ा सा बैक चलते हैं और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज और बता रहा हूं दोस्तों, अगर आप कॉपी पेस्ट पे काम करते हो या खुद के ओरिजिनल कंटेंट अपलोड नहीं करते हो तो देखो आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा हेल्प एंड सपोर्ट का। ये सपोर्ट इनबॉक्स एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है, इसको जाके आप हमेशा चेक करना। मैं इसके बारे में पहले बता चुका हूं, लेकिन मैं बता रहा हूं फिर दोबारा आपकी इंफॉर्मेशन के लिए। ये देखो यूअर अलर्ट्स, ये यूअर अलर्ट्स क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपको इस तरीके से शो होना चाहिए, no violations, thank you for helping keep Facebook safe for everyone. अगर यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है तो दोस्तों आपके Facebook Page को फेसबुक बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता और आपको ग्रो होने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। अब फ्रेंड्स मैं बातें कर लेता हूं थोड़ी सी और थोड़ा ध्यान से सुनना, मैं एक एक चीज बता रहा हूं। अगर आपको फेसबुक से रियली में अर्निंग करनी है, देखो यार यूट्यूब के ऊपर आपने बहुत सारे वीडियोज इस तरीके से देखे होंगे, फेसबुक से महीने के लाखों कमाओ, इतने कमाओ, उतने कमाओ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। मैं मना नहीं कर रहा, फेसबुक से अर्निंग कर सकते हैं पेज से, लेकिन दोस्तों इस तरीके से नहीं। हालांकि मेरे को उनसे कोई मतलब नहीं हो, उनको बताने दो, लेकिन मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है, मैं आपको बिल्कुल ट्रुथ बताने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आपको फेसबुक से सही में अर्निंग करनी है Facebook Page से, तो फ्रेंड्स आपको ये 5000 फॉलोअर्स और 60,000 मिनट व्यूज तो आपको पूरे करने पड़ेंगे रिसेंट पिछले दो महीनों में, और वो भी इसकी कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसीज को फॉलो करके। अगर वहां पे वो ग्रीन टिक नहीं दिखाई दे रहा और आपकी इसकी मोनेटाइजेशन पॉलिसीज को फॉलो नहीं करते हो, चाहे आपका क्राइटेरिया पूरा भी हो जाए दोस्तों, फेसबुक उस पेज को कभी भी मोनेटाइज नहीं करेगा, उसको रिजेक्ट कर देगा। अब मेरी बातें ध्यान से सुनो, इसमें मैंने दो चीजें आपको बताई है कि पेज रिकमेंडेबल वाली और एक वो सपोर्ट इनबॉक्स में जाके टाइम टू टाइम जाके इनको देखा करो, यहाँ पे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज फेसबुक आपके पेज को बाद में रिजेक्ट करेगा, आपकी सारी मेहनत बेकार जाएगी। फ्रेंड्स मैंने कोशिश की है जल्दी जल्दी बताने की आप लोगों को, इन तीन चार चीजों पे यार दोस्तों आप ध्यान जरूर देना अगर आप फेसबुक से अर्निंग करना चाहते हो। मेरे पास फ्रेंड्स कमेंट यही आया था कि आप हमें ये बताइए कि अगर हम Facebook Page के ऊपर गेमिंग के वीडियोस अपलोड करके इसको मोनेटाइज कैसे कर सकते हैं। यार देखो, चाहे आप गेमिंग के करो, चाहे मूवी की क्लिप करो, लॉन्ग वीडियोस की बात कर रहा हूं मैं, आप किसी भी CATEGORY से रिलेटेड आप वीडियो अपलोड करते हो, इस चीज से कोई मैटर नहीं करता। इसका जो Monetization criteria होता है दोस्तों वो ये होता है पांच हजार followers, sixty thousand minute views watch time और वो पांच एक्टिव वीडियोस पिछले तीस दिनों में। और जो ये पांच हजार फॉलोअर्स है और साठ हजार मिनट व्यूज वॉच टाइम है, ये आपके पिछले रिसेंटली दो महीने में होने चाहिए, ये ध्यान रखना। ये नहीं है आप पिछले छह महीने साल भर के ऐसे, वो काउंट नहीं होंगे। अगर दोस्तों पिछले दो महीने में नहीं पूरा होते तो आने वाले आप दो महीने में इसको कभी भी पूरा कर सकते हो,
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
अरे।
लेकिन आपका फेसबुक पेज मोनेटाइज तभी होगा जब लॉन्ग वीडियोस की बात करके चल रहा हूं, जब आपके पांच हजार फॉलोअर्स और साठ हजार मिनट व्यूज वॉच टाइम होगा। तो इसमें बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। लॉन्ग वीडियोस, सभी लॉन्ग वीडियोस फॉर्मेट के लिए एक इसका Monetization criteria होता है, वो मैंने आप लोगों को बता दिया। अगर आप Facebook Page से सही में अर्निंग करना चाहते हो तो ये कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसीज इश्यूज, इस बात का ध्यान रखना। ये जब तक वहां पे ग्रीन टिक नहीं शो होगा तो आपकी सारी मेहनत बेकार जाएगी। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा और आपको इस वीडियो से यार कुछ भी सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मेरे इस चैनल पे, आपके इस चैनल पे हमेशा आपको अच्छे अच्छे कंटेंट देखने को मिलते रहेंगे। मैं कोशिश करता हूं दोस्तों आपको बहुत कुछ बताने की, लेकिन वीडियोज की लेंथ थोड़ी ज्यादा हो जाती है। मेरे पास अभी बताने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन ये वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा।
नहीं।
तो मेरे पास जो कमेंट आया था मैंने कोशिश की अपनी तरफ से उससे भी बहुत ज्यादा कुछ बताने की आप लोगों को। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मेरे इस चैनल पे, आपके इस चैनल पे हमेशा आपको अच्छे अच्छे नॉलेजेबल कंटेंट देखने को मिलते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, ध्यान रखिए, बेस्ट ऑफ लक।